Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं Priti mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। आज की क्लास होने वाली है रोज प्रयोग होने वाले महत्वपूर्ण अंग्रेजी शब्दों के ऊपर जो गाहे बगाहे आम जिंदगी में हमारे इस्तेमाल होते रहते हैं। तो चलिए इस आम शब्दों की क्लास को शुरू की जाए। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल आइकन को जरूर से क्लिक कर दीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको जरूर पता लग जाए। सीधे सीधे आप हमारे साथ टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, जहां पर आप इस लिंक का इस्तेमाल करके जुड़ सकते हैं, इस नंबर का इस्तेमाल करके जुड़ सकते हैं और पा सकते हैं हमारी रोज की क्लासेस को अपनी फोन पर, हमारी फ्री कोर्सेज की एक्सेस, हमारे पेड कोर्सेज के बारे में जानकारी और भी ढेरों कुछ। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है प्रत्येक या एक दूसरे को। हम लोग हिंदी में कई बार इस्तेमाल करते हैं प्रत्येक, मतलब प्रत्येक यानी कि ईच, हम लोग बात करते हैं ईच के बारे में। प्रत्येक या एक दूसरे को इस्तेमाल होगा शब्द ईच। इस्तेमाल कैसे होगा? हम एक दूसरे को जानते हैं, वी नो ईच अदर, हम एक दूसरे को जानते हैं, वी नो ईच अदर। तरह या प्रकार, जब आपको हिंदी में आप इस्तेमाल कर रहे हो तरह या प्रकार, तो आप इस्तेमाल करेंगे शब्द काइंड का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द काइंड का। इसके दो प्रकार हैं, इट हैज टू काइंड्स, इसके दो प्रकार हैं, इट हैज टू काइंड्स। बढ़ते हैं आगे, अच्छे से या अच्छी तरह से, बढ़िया से, अच्छे से या अच्छी तरह से। इस्तेमाल देखते हैं क्या करेंगे, किस शब्द का इस्तेमाल करेंगे, शब्द वेल का, डब्ल्यू ई डबल एल, इस शब्द का आप करेंगे इस्तेमाल। कैसे करेंगे? अपना काम अच्छे से करो, डू योर वर्क वेल, अपना काम अच्छे से करो, डू योर वर्क वेल। बढ़ते हैं आगे, डालना, रखना या लगाना, इस्तेमाल करेंगे पुट का। किसका इस्तेमाल करेंगे? पुट का। डालना, रखना या लगाना, इस्तेमाल करेंगे शब्द पुट का। इस्तेमाल देखिए, इसे वहां रखो, पुट इट देयर, इसे यहां रखो, पुट इट देयर। बढ़ते हैं आगे, ऐसा कहते हैं ना, ऐसा है, यानी कि इस्तेमाल करेंगे शब्द सच का। किसका इस्तेमाल करेंगे? वो ट्रूथ वाला सच नहीं, सच, एस यू सी एच, इसको पढ़ते हैं सच, इसका इस्तेमाल कर लेंगे। जैसे मैंने ऐसा प्यारा बच्चा कभी नहीं देखा, I have never seen such a cute baby, मैंने ऐसा प्यारा बच्चा कभी नहीं देखा, I have never seen such a cute baby. Cute मतलब प्यारा सा बच्चा है ना, I have never seen such a cute baby. अगला है क्यों, क्यों यानी कि वाई, किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे वाई का। आप क्यों चले गए, वाई डिड यू गो।
आप क्यों चले गए? Why did you go? फिर या दोबारा कहेंगे अगेन। क्या कहेंगे? कहेंगे अगेन। इस्तेमाल देखिए, उसने फिर किया, ही अगेन did it. उसने फिर किया, ही अगेन did it. बढ़ते हैं आगे, खुद इस्तेमाल करेंगे सेल्फ का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द सेल्फ का। हमने इसे खुद किया, we did it our self. हमने इसे खुद किया, we did it our self. कोई इस्तेमाल करेंगे शब्द एनी का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द एनी का। क्या आपके पास कोई आईडी है? Do you have any ID? क्या आपके पास कोई आईडी है? Do you have any ID? बढ़ते हैं आगे, जहां या कहां इस्तेमाल होगा शब्द वेयर का। किसका इस्तेमाल होगा? डब्ल्यू एच ई आर ई पढ़ते हैं इसको वेयर। जैसे मेरी किताब कहाँ है? वेयर इज माय बुक. मेरी किताब कहाँ है? वेयर इज माय बुक. थोड़ा या कुछ इस्तेमाल करेंगे शब्द लिटिल का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द लिटिल का। थोड़ा पानी, लिटिल वाटर। थोड़ा पानी, लिटिल वाटर। एक जरूरी सूचना जो मैं यहां पर आपको दे दूं, लिटिल शब्द का इस्तेमाल आप उन्हीं चीजों के साथ करेंगे जिनको आप काउंट नहीं कर सकते, यानी कि अनकाउंटेबल चीजों के साथ, जैसे कि पानी, दूध, इन सबको आप नंबर्स में काउंट नहीं कर सकते। अगर काउंट करते भी हैं तो किसी तीसरे यूनिट का सहारा आपको लेना पड़ता है, जैसे दो बॉटल पानी, दो लीटर दूध, तो उसके साथ लिटिल का इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा यानी कि फ्यू, अगला शब्द है हमारे पास थोड़ा यानी कि फ्यू, जैसे कुछ बिस्किट या थोड़े बिस्किट्स यानी कि फ्यू बिस्किट्स। क्या? थोड़े बिस्किट्स, कुछ बिस्किट्स, फ्यू बिस्किट्स, ऐसे इस्तेमाल करेंगे। और जब भी आप कहें फ्यू मतलब आप इस इस्तेमाल कर सकते हैं काउंटेबल चीजों के साथ, यानी कि जिनको आप गिन सकते हैं। किन के साथ करेंगे? जिनको आप गिन सकते हैं, काउंटेबल चीजों के साथ करेंगे, है ना। जैसे बिस्किट गिन सकते हैं, मेरे पास दस पैकेट बिस्किट है, मेरे पास दो बिस्किट है, मेरे पास चार बिस्किट है, मेरे पास, इस तरीके से जिसको आप गिन सकते हैं उनके साथ फ्यू शब्द का इस्तेमाल आप कर लेंगे। सब या समस्त इस्तेमाल करेंगे शब्द ऑल का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द ऑल का। जैसे सभी मौजूद हैं या सब मौजूद हैं, ऑल आर प्रेजेंट. सभी मौजूद हैं, सब मौजूद हैं, कहेंगे ऑल आर प्रेजेंट. इसीलिए या अतः इस्तेमाल करेंगे शब्द सो का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल कर लेंगे शब्द सो का।
इसलिए वह आया, सो ही केम। इसलिए वह आया, सो ही केम। साथ, साथ में या लेकर इस्तेमाल करेंगे शब्द विथ का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द विथ का। उसके साथ जाओ, गो विथ हिम। उसके साथ जाओ, गो विथ हिम। होना या हो, इस्तेमाल करेंगे शब्द बी का। किसका इस्तेमाल करेंगे? बी ई इस्तेमाल होता है, इसको बी के तौर पर इस्तेमाल होता है। यह कोई भी हो सकता है, it can be any one. ये कोई भी हो सकता है, it can be any one. अगला शब्द है गा गे गी। जब वाक्य के अंत में आपको ये दिखेगा तो आपको उस वाक्य के अनुवाद में इस्तेमाल करना है शब्द विल का। डब्ल्यू आई डबल एल पढ़ते हैं इसको विल, इसका इस्तेमाल करेंगे जैसे वह आएगा, he will come, वह आएगा, he will come. ही शब्द का इस्तेमाल हो रहा है तो साफ है किसी पुरुष की बात हो रही है, शी का इस्तेमाल होता तो महिला की बात हो रही होती। अगला है कौन या जो, इस्तेमाल करेंगे शब्द हु का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द हु का। जैसे कौन आया, हु केम। कौन आया, हु केम. क्या इस्तेमाल करेंगे शब्द व्हाट का। किसका इस्तेमाल करेंगे? व्हाट का। क्या इस्तेमाल करेंगे शब्द व्हाट का। क्या हुआ, what happened. क्या हुआ, what happened. अच्छे से या अच्छी तरह से, बढ़िया से इस्तेमाल करेंगे शब्द वेल का। डब्ल्यू ई डबल एल इस्तेमाल करेंगे। उसने अच्छा किया, he did well. उसने अच्छा किया, he did well. था या थी, इस्तेमाल करेंगे शब्द वॉज का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे शब्द वॉज का। वह एक अच्छा छात्र था, he was a student, या वह एक छात्र था, he was a student. वह एक अच्छा छात्र था, he was a good student. अब अच्छा के जगह पर गुड तो करना पड़ेगा ना, है ना, तो he was a good student. और यहाँ पर है वह एक छात्र था, he was a student. वे, वे लोग, वे सब या उन्होंने, इस्तेमाल करेंगे शब्द दे का। टी एच ई वाई पढ़ते हैं इसको दे। वे, वे लोग, वे सब या उन्होंने, इस्तेमाल होगा शब्द दे का। जैसे वे छात्र हैं, they are students. वे छात्र हैं, they are students. बढ़ते हैं आगे।
वहां या उधर इस्तेमाल होगा there, T H E R E पढ़ते हैं इसको देयर। जैसे मेरा बैग है, there is, वहां मेरा बैग है, there is my bag, वहां मेरा बैग है, there is my bag. उनका, उनकी या इनका अगर कहना हो कहेंगे their, T H E I R वाला देयर इस्तेमाल हो रहा है, जो क्या करता है, बिलोंगिंग को दर्शाता है, किसी की कोई चीज है इस बात का आभास कराता है T H E I R वाला देयर। जैसे यह उनका बैग है, it is their bag, यह उनका बैग है, it is their bag. की या वह इस्तेमाल होगा शब्द that, T H A T पढ़ते हैं इसको दैट। वह मेरी कलम है, that is my pen, वह मेरी कलम है, that is my pen. अब एक और बात जरूरी सूचना यहां पर बता दूं, दैट का इस्तेमाल वह के तौर पर तब होता है जब यह नॉन लिविंग थिंग्स यानी कि निर्जीव वस्तुओं के लिए इस्तेमाल हो रहा है। जैसे वह मेरा पेन है, that is my pen. अब पेन क्या है, निर्जीव वस्तु है, तो इस्तेमाल हो गया दैट का। अगला है उसने कहा कि he said that, क्योंकि मैंने आपको दैट का दो मतलब बताया, एक वह और दूसरा की ही, तो वह के बारे में तो बता दिया, ये नॉन लिविंग थिंग के साथ इस्तेमाल होगा। की का इस्तेमाल जो है वो पॉज लेने के लिए होगा। किसके लिए होगा? पॉज लेने के लिए होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत या भी इस्तेमाल करेंगे शब्द टी डबल ओ, पढ़ते हैं इसको टू, टी डबल ओ पढ़ते हैं इसको टू। वह बहुत होशियार है, ही is to smart. वह बहुत होशियार है, ही is to smart. जल्द, जल्दी, जल्दी ही, शीघ्र इस्तेमाल करते हैं सून का। किसका इस्तेमाल करते हैं? इस्तेमाल करते हैं शब्द सून का। मैं जल्द आऊंगा, I will come soon. मैं जल्द आऊंगा, I will come soon. बाहर यानी कि आउट, बाहर यानी कि आउट। वह बाहर आया, ही केम आउट। वह बाहर आया, ही केम आउट। अगला है हमारा या हमारी, इस्तेमाल होता है आवर। क्या इस्तेमाल होता है? इस्तेमाल होता है आवर। ये हमारी कलम है, it is our pen. यह हमारी कलम है, it is our pen. पर या में इस्तेमाल करेंगे शब्द ऑन का। किसका इस्तेमाल करेंगे? इस्तेमाल करेंगे ऑन का। पुस्तक मेज पर है, the book is on the table. पुस्तक मेज पर है, the book is on the table. अगला है अभी या अब, इस्तेमाल करेंगे नाउ। अभी या अब इस्तेमाल हो जाएगा नाउ का। वह अभी आएगा, he will come now. वह अभी आएगा, He will come now. तो भाई आप करेंगे इस क्लास को लाइक नाउ, कमेंट करके मुझे बताएंगे क्लास कैसी लगी नाउ। जी हाँ, तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए क्लास कैसी लगी, क्लास बढ़िया लगी, पसंद आई क्लास, तो जल्दी से क्लास को लाइक करिए, क्लास को शेयर करिए, चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिए, कमेंट करिए, बताइए क्लास कैसी लगी। बताते नहीं है यार आप लोग, बताइए जल्दी से क्लास कैसी लगी है ना, जल्दी से कमेंट करके बताइए। इसके साथ ही टेलीग्राम पर आ जाइए, वहां पर आपको मिल सकती है फ्री Spoken English की कोर्स, जो कि जिसका नाम है बेसिक प्लस Spoken English की कोर्स। और हाँ, किनको किनको कोर्स फिर से करनी है बताइए तो जरा मुझे कमेंट में, जल्दी से मुझे कमेंट में बताइए। फिर से मैं सोच रही हूँ ना एक बारी कोर्स आप लोग को फिर से करा दूं, जो लोग कर चुके हैं वो लोग के लिए भी, जो लोग करने वाले हैं, जो लोग नए हैं उनके लिए फिर से मैं करा दूं, जो कर चुके हैं वो दोबारा से कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, रिविजन हो जाएगा। और जो लोग नए हैं उनके लिए तो बिल्कुल बेसिक से, बेसिक से भी बेसिक से मैं कोर्स इस बार सोच रही हूँ कराने का, तो मुझे कमेंट करके बताइए कोर्स आपको करनी है या नहीं करनी है, है ना, कमेंट करके मुझे बताइए जल्दी से। और, अ, मतलब बता दीजिए कि कब से शुरू करूँ, आप रेडी हो जाइए थोड़ा, है ना, इसी उसके साथ ही मैं कोर्स शुरू करा दूंगी, ठीक है, फिर से फ्री वाली कोर्स से करा दूंगी। और बस और क्या, बढ़िया है। तो आपको अगर घर बैठे ऑलरेडी जो कोर्स मैंने करा रखा है वो करना है तो टेलीग्राम पर आ जाइए, मिनी Spoken English कोर्स करनी है तो टेलीग्राम पर आ जाइए, ई बुक्स चाहिए तो भी टेलीग्राम पर आ जाइए। इस को आप सर्च करेंगे टेलीग्राम ऐप पर जाकर के सर्च करेंगे बी बैंकर, मिलेंगे हम लोग बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से। हाँ, मेरा नाम आसपास कहीं लिखा हुआ नहीं दिखेगा आपको। अगर किसी चैनल पर आपको मेरा नाम लिखा हुआ दिख रहा है तो वो गलत है, वो फेक है, वो मेरा चैनल टेलीग्राम पर नहीं है मेरे नाम के साथ, वो है बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से। आपको वहीं जुड़ना है, इस लिंक के जरिए जुड़ सकते हैं, इस नंबर के जरिए भी जुड़ सकते हैं। दोनों ही केसेस में आप ऑफिशियल पेज पर ही लैंड करेंगे, जहां आपको सत्रह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिलेंगे और वहां पर आप ज्वाइन बटन को क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। इन तीनों किताबों के अपडेट्स पाने के लिए, आपको फ्री कोर्स जो मैं कराऊंगी उसकी अपडेट पाने के लिए, साथ ही अगर आप पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे कि ये प्रीमियम Spoken English का कोर्स, basic English ग्रामर का कोर्स, basic English रीडिंग का कोर्स, इसमें से कोई भी कोर्स अगर आप करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली जो है वो टेलीग्राम पर आप आ जाइए, वहां पर पूछ लीजिए। फ्री कोर्स करनी है, पेड कोर्स करनी है, अभी जो कोर्स कराऊंगी वो करनी है, जो भी आपको करना है आपको टेलीग्राम पर लिख करके भेजना होगा, तो हमारे प्रतिनिधि को ये समझ आएगा और वो आपको अकॉर्डिंगली इसका रिप्लाई दे देंगे। रिप्लाई मिलने में फिर भी बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त जो है वो लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.